आप सभी को जय मसी की तो बाइबल पोशन में आपका स्वागत है मेरा नाम है जॉयसी और हमारा आज का वचन है मत्ती की पुस्तत 24 वा अध्याय जब इशू मंदिर से निकल कर जा रहा था तो उसके चेले उस मंदिर की रचना दिखाने के लिए उसके पास आए उसने उन से कहा तुम यह सब देख रहे हो ना मैं तुम से सच कहता हूँ यहाँ पत्थर पर पत्थर भी ना छूटेगा जो धाया ना जाएगा जब वहर जैतून पहाड पर बैठा था तो चेलो ने एकांत में उसके पास आकर कहा हमें बता कि ये बाते कब होंगी तेरे आने का और जगत के अंत का क्या चिन्ह होगा इशु ने उनको उत्तर दिया सारधान रहो कोई तुम्हें न भर्माने पाए क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे जो मेरे नाम से आकर कहेंगे मैं मसी हूँ और बहुतो को भर्माएंगे तुम लडाईयों और लडाईयों की चार्चा सुनोगे तो घबरा न जाना क्योंकि इनका होना अवश्य है पर तो उस समय अंत ना होगा क्योंकि जाती पर जाती और राजी पर राजी चढ़ाई करेगा और जगह जगह अकाल पड़ेंगे और भूकम्प होंगे ये सब बातें पीडाओं का आरंभ होंगी तब वे खलेश देने के लिए तुम्हें पकड़वाएंगे और तुम्हें मार डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब जाती ओकि लोग तुमसे बैर रखेंगे तब बहुत से ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से बैर रखेंगे बहुत से जूटे भविश्चित वक्ता उट खड़े होंगे और बहुतों को भर्माएंगे अधर्म के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा पड़ जाएगा पर तु जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उधार होगा और राजी का यह सोसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो तब अंत आ ज जाएगा इसलिए जब तुम उस उजाडने वाली घ्रणित वस्तु को जिसकी चर्चा दानियल भविश्यद्वक्ता की द्वारा हुई थी पावित्रस्थान में खड़ी हुई देखो जो पढ़े वह समझे तब जो यहुदिया में हो वे पहाड़ों पर भाग जाए जो छ पिलाती होंगी उनके लिए हाई हाई प्राथना किया करो कि तुम्हें जाड़े में यह सब्द के दिन भागना न पड़ें क्योंकि उस समय ऐसा भारी क्लेश होगा जैसा जगत के आरम से न अब तक हुआ और न कभी होगा यदि वे दिन खटाए न जाते तो कोई प्राणी न बचता परन्तु चुने हुओ के कारण वे दिन घटाए जाएंगे उच समय यदि कोई तुमसे कहे देखो मसीह यहां है या वहां है तो विश्वास ना करना क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविशित वक्ता उठ खड़े होंगे और बड़े चिन्ह और अध्वत काम कि यदि हो सके तो चुने हुओ को भी भरमा दे देखो मैंने पहले से तुमसे यह सब कुछ कह दिया है इसलिए यदि वे तुमसे कहे देखो वह जंगल में है तो बाहर ना निकल जाना या देखो वह कोठरियों में है तो विश्वास न करना क्योंकि जैसे बिजली पूत्र का भी आना होगा जहां लोथ हो वहीं गिद इखटा होंगे उन दिनों के क्लेश के तुरंत बाद सूर्य अंधियारा हो जाएगा और चंद्रमा का प्रकाश जाता रहेगा और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगे तब मनु के पुत्र को बड़ी सामर्थ और आश्वरी के साथ आकाश के बादलों पर आते देखेंगे वह तुर्ही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भीजेगा और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशाओं से उसके चुने हुओं को इकठा करेंगे अंजीर के पेड से यह द्रश्चांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्मकाल निकठ है इसी रीती से जब तुम इन सब बातों को देखो तो जान लो कि वह निकठ है वरन द्वार ही पर है मैं तुम से सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें पूरी न हो ले तब तक इस पीढ़ी का अंत नहीं होगा आकाश और प्रित्वी टल जाएंगे फरन्तु मेरी बाते कभी न टलेंगी उस दिन और उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता नस्वर्ग के दूत और न पुत्र फरन्तु केवल पिता जैसे नूह के दिन थे वैसे ही मनुष के पुत्र का आना भी होगा क्योंकि जैसे जल प्रलय से पहले के दिनों में जिस दिन तक की नूह जहास पर न चड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें विवाह होते थे और जब तक जल प्रलय आकर उन सब को बहा ना ले गया तब तक उनको कुछ भी मालुम न पड़ा वैसे ही मनुष के फुत्र का आना भी होगा उस समय दो जन खेत में होगे एक लेली आ जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो स्तृयां चक्की पीष्टी रहेंगी एक लेली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्ह घर में सेंथ लगने ना देता इसलिए तुम भी तयार रहो क्योंकि जिस घड़ी के विश्य में तुम सोचते भी नहीं हो उसी घड़ी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा अतह वह विश्वास योगी और बुद्धिमान डास कौन है जिसे स्वामी ने अपने नोकर चाकरों पर सरदार ठहराया कि समय पर उन्हें भोजन दे धन्य है वह दास जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए मैं तुम से सच कहता हूँ वह उसे अपनी सारी संपती पर अधिकारी ठहराएगा पर तु यदि वह दुष्ट दास सोचने लगे कि मेरे स्वामी के आने में देर है और अपनी साथी दासों को पीपने लगे और पियकडों के साथ खाए पिये तो उस दास का स्वामी ऐसे दिना आएगा जब वह उसकी बाट न जोहता हो और ऐसी घड़ी जिसे वह न जानता हो तब वह उसे भारी ताड़ना देगा और उसका भाग कपटियों के साथ ठहराएगा वहां रोना और दाट पीशना होगा